मेरा सवभाग्य है कि मैं सुभह भगवान सौमनात जी के दर्शन के लिए जा सका और मैं समझता हूँ ये सब बहुत सवभाग्य की बात होती है कि भगवान सौमनात का दर्शन में मंदिर में कोई आ सके मैं आज गया वहाँ पे बड़ा दिव्य दर्शन हुआ बड़ा अच्छा लगा साथियो पूरे गुजरात में इस वक्त एक परिवर्तन की आंधी चल रही है हर तरफ ये बात हो रही है कि अब की बार परिवर्तन लेके आना है मैं पिछले दिनों छे दिन की नौर्थ गुजरात की आत्रा पे था और छोटे छोटे कस्वों में गया गाओं में गया हर जगा यही आवाज है कि इस बार बदलाव लेके आना है इस बार परिवर्तन लेके आना है दो दिन से मैं यहां हूँ यहां भी यही सुनने को बिल रहा है इस बार परिवर्तन लेके आना है इस बार बदलाव लेके आना है यही माहौल मुझको पंजाब में दिखाई देता था यही माहौल दिल्ली में भी दिखाई देता था कभी कि लोगों को परिवर्तन लाना है आज मुझे गुजरात के कौने कौने से भी यही आवास सुनाई दे रही है कि 27 साल हो गए 27 साल में ना शिक्षा पे काम देखा ना स्वास्त पे काम देखा स्कूल बदहाल होते चले गए, एस्पताल बदहाल होते चले गए नौकरियां बदहाल होती चली गई, पेपर फूट से चले गए, व्यापार लोगों का नीचे आता चला गया, छोटे-छोटे दुकामदार दुखी हैं, बिजली महंगी होती चली गई, तो इसलिए आज आम आदमी पार्टी से लोग एक उम्मीद लगा के बैठें, मैं परिवर्तन तो पिछले 10 साल से लाना चाह रहा हूं, लेकिन 10 साल से मैं लानी पाया, क्योंकि मैं भजपा को वोट देता था, कॉंग्रेस में को पसंद रही है, इसलिए मैंने कभी बदला नहीं, मैं परिवर्तन लाना चाहता था, लेकिन इस बार आमादवी पार्टी आगे है मैदान में हम आमादवी पार्टी को वोट देने जा लें केजरिवाल जी को रात को ट्रेन में बैठे सोमनात के लिए वहां भी हमारी बाजू वाली सीट पे जो लड़का था वड़ोद्रा का एक युवा सौफफरे इंजिनियर वो कह रहा है कि इस बार वड़ोद्र कोई हटा नहीं सकता है इसलिए हम इस बार इनको हटाएंगे इनको हम बदलाव लेक्ट आएंगे आप लोगों का आना इसलिए हमारे लिए अच्छा है तो यह परिवर्तन की जगह की आवाज हर जगह सुनाई दे रही है और इसमें हर जगह अब तो मैं गाउं गाउं भी दर दे आता हूं रास्ते में मिलता हूं तो लोग कहते हैं अरविंद केज्रिवाल जी की गारWhoa की ऑनटी यह वह एक्षा करेंगे विजली के बिल जीरो करेंगे इसलिए हमको परिवर्तन लाना है महिलाओं के लिए काम करेंगे नौकरियों के लिए काम करेंगे इसलिए परिवर्तन लाना है और आप जानते हैं कि दिल्ली के स्कूल का काम तो सारी देश में बोल रहा है दुनिया भर में बात हो रही है उसकी गुजरात के भी गाओं गाओं में बा उसमें उन्होंने बच्चों के साथ ठीक वैसे ही बैठके फोटो खिचवा है जैसे पिछले साथ साल से मैं या अरविन केजरिवाल जी कहीं स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पे जाके हम लोग बच्चों से बैठते हैं बात करते हैं टीचर से बात करते हैं वहीं बैठके उन् अगर प्रदान मंत्री जी आज बच्चों के साथ सरकारी स्कूल में बैठके फोटो खिचवा रहे हैं लेकिन दुख की बात यह है कि ये काम 27 साल पहले कर लिया होता तो आज गुजरात के हर बच्चे को शहर के हर बच्चे को गाउं के हर बच्चे को सौराष्ट्र से लेके नौर्थ गुजरात से लेके गुजरात के गाउं गाउं तक हर बच्चे को शांदार स्कूल मिल गए होते अगर प्रदान मंत्री जी ये काम 27 साल पहले कर लिया होता आज जब गुजरात की जंता चुनाव में परिवर्तन ला रही है तब आप सरकारी स्कूल में जाके हालत कहीं से कहीं पहुंच सकती थी पिता इसलिए दुखी है कि वहाँ कोई भविश्य नहीं बन रहा उनका भविश्य खराब है सरकार के 48,000 स्कूल है गुजरात में पूरे गुजरात में आज प्रधान मंत्री जी एक Mission Excellence का उद्गाटन करके आए है ना मुझे लग रहा है जब 27 साल बाद भाजपा के शाषण में पहला अच्छा स्कूल का उद्गाटन कर रहा है प्रधान मंत्री जी तो इस बात का भी जिक्र होना चाहिए कि 48,000 सरकारी स्कूलों में से हमने एक एक स्कूल की मैपिंग की है पूरे गुजरात के एक एक स्कूल की मैपिंग की है आमादमी पार्टी की टीम ने, कहां किस गाउं में, किस स्कूल की क्या हालत है, कितने कम रहे हैं, कितने तूटे पड़े हैं, किसका चपर तूटा पड़ा है, किसका चपर तपक रही है, कहां टीचर है, 48,000 स्कूलों में से 32,000 स्कूलों की हालत खराब है, और इन 32,000 में से 18, 2000 स्कूल तो ऐसे हैं गुजराज सरकार के जिनमें कमरे नहीं हैं तूटे पड़े हैं या ही नहीं बैठने के लिए कमरें टीचर्स नहीं हैं और जहां हैं भी टीचर्स उनके क्या हो रहा है आज ही मुझे यहाँ पे एप से थोड़ दे पहले एक टीचर आया भी मुझसे मिलन वो मुझे एक चिठ्छी देके गए आज गुजरा सरकार की आज प्रधान मंत्री जी एक तरफ तो जाके किसी टीचर के बाजू में बैठके फोटो खिचा रहें कि हम अच्छी पढ़ाई करवाएंगे और दूसरी तरफ प्रधान मंत्री जी के जूना गढ़ के कारेकरम के लिए गुजरात के सरकारी स्कूल के टीचर्स को बसों में कंड़क्टर बना बना के भीड ले जाने के लिए डूटी दी गई है गुजराज सरकार आदेश दे रही है कि प्रधान मंत्री जी के कारेक्रम के लिए टीचर्स बस कंड़क्टर का काम करेंगे जब भारती जन्ता पार्टी जब बसों में भीड बर-बर के लिजा रही है प्रिधानमंतर जी की सभा के लिए तो वहाँ पे बसों का कंडुक्टर सरकारी स्कूल के तीचर्स को लगाया गयाаются और उन त्ीचर्स को लगाया गया जो यह कह रहे हैं उनकी पीरा थी तीचर्स की बच्चों के लिए गुजात के टीचर देखिए स्कूलों में कितने अच्छे हैं मुझे कहने आये साब आज हमारे छुट्टियों के पहले स्कूल का लास्ट दे है वर्किंग डे आज का दिन हमने अपने बच्चों के लिए रखा होता है सारे टीचर्स ने स्कूल के टीचर कंड़क्टर के रूप में काम करेंगे ये तो हलत कर दिये इन्होंने स्कूलों की और जाके एक स्कूल का उद्गाटन कर रहे हैं 27 साल बाद तो मुझे बेहदगर्व है कि 5 साल मिले दिल्ली में तो वहां करके दिखाया मेरी गुजरात के एक एक वोटर से अपील है कि ये तरह तरह के हथकंडे चलाएंगे अभी अगले 40 दिन चुनाव, 50 दिन चुनाव में हैं बहुत जूट बोलेंगे, बहुत शड़ेंतर करेंगे इसुदान भाई के बारे में, जक्मल भाई के बारे में, प्रवीन भाई के बारे में, खुब बोलेंगे बोलेंगे इनकी शर्ट का रंग ऐसा क्यूं था, बोलेंगे ये दो दौनों एक जैसी शर्ट पैंके बैठे हुए ते कुछ शड़ेंतर है सब कुछ बोलेंगे लेकिन मैं गुजरात के साथियों से कहना चाहता हूँ कि ये मौका है आपके बच्चों के लिए अच्छे स्कूल बनवाने का ये मौका है अपने बच्चों के लिए अच्छे एस्पताल बनवाने का बिना पेपर फुटे नौकरियां करवाने का तो मैं अपील करना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि इस बार पांस साल के लिए मौका दें केजरिवाल जी को पांस साल के मैं अगर ये सब चीजें ना हो जितना गारंटी दियें केजरिवाल जी ने दुबारा मौका मागने ने आएंगे थैंक यू हमारे सरकारी स्कूलों में इतिहास है कि देश के इतिहास में केवल दिली सरकार ऐसी सरकार है जो अपने बजट का 25% स्कूलों पर खर्च करती है टोटल का बाती सब जगे 10% 12% भारे सरकार तो 3% खर्च करती है लेकिन हम 25% खर्च करते हैं मैं तो यह कह रहा हूं कि यह गुजरात की आम जनता की बदौलत है गुजरात की आम जनता ने जब उसके सामने विकल पाया कि एक स्कूल बनाने वाली सरकार है कि स्कूल बनाने वाला नेता केजरी वाल आ गए है तो अब मोदी जी कह रहे हैं देखो मैं भी स्कूल बनवा रहा हूं और यह 27 साल पहले बनवा दिये होते आज तो अमिशा जी भी स्कूल जा रहे हैं चार दिन पहले मैंने फोटो देखा मिशा जी भी स्कूल में जाके खड़े हुए थे तो यह बदलाव गुजरात के वोटर के मानस की वज़े से हैं मैंने बताया एक करोड़ लोगों का बच्चों का मतलब एक करोड़ परिवार जिनके बच्चे भी स्कूलों में पढ़ रहे हैं उनका भविश्य नोंने दाव पे लगाया हुआ है और उनका भविश्य अगर खराब हो गया शिक्षा उनको खराब मिली तो फिर भविश्य किस बात का है सर बाजब के लीडर ने आपको गुजरात के स्कूलों को मुलाकाद लेने के लिए आमंत्रन दिया था यह बात सही है मैंने उनको कहा फिर मैंने का बताओ मैं आ जाता हूं चलते हैं और गुजरात के शिक्षामंत्री जी हैं उनकी विधान सभाज शुरू करते हैं उसके बाद में भाग गए मैंने का आप मुझे गुजरात के शिक्ष्यामंतरी के स्कूल दिखाओ मैं आपको दिल्ली के शिक्ष्यामंतरी के स्कूल दिखाता हूं या जहां बोलो वहां दिखाऊंगा लेकिन वह आयव है उसके बाद से उसके बारे में ये डेप्यूटी सी एम मनिश सी सोधिया थी पूरा दूसरा देश में भी मनिश जी का वो आया है सर्वे के भई गवर्मेट अमेरिका का वड़ा प्रद्दन इदर आया था इंडिया में तो उसने भी बोला कि हमको गवर्मेट की स्कूल दिली क्यों देखने क अपना पीएम ने माना किया था कि वो स्कूल नहीं जा सकते वो लोकल जो गवर्मेट है अमारी नेगेटी है फिर भी उसका फेमिले आया था तो उसके लिए पूरा देश में एज्यूकेशन की जो शुरू आत हुई है उससे ओडर गी है अभी बिजेपी उससे डर गी है का कांग्रेस को पबलिक ने इसी के लिए हटाया है के कांग्रेस का तो इरादा एकदम खरा भी था एंडिया के लिए के पबलिकेशन में आगे नहीं आना चाहिए लेकिन बीजेपी ओई पॉइंट पे आ गिया है कि ये कांग्रेस का इरादा खराब है तो पब्लिक ने बीजेपी को लाया लेकिन बीजेपी अभी ओई ट्रेन पे चलता है कि अभी भी पब्लिक में एजुकेशन नहीं आना चाहिए तो दिली में एजुकेशन शुरू हो आई इसके लिए उसको रेड करके कैसे भी करके गुजरात का इलेक्शन में मनीज जी नहीं आना चाहिए अर्विन जी नहीं आना चाहिए अच्छे लोग दिली वाले नहीं आना चाहिए उसके लिए वो लोग ने गलत प्रयत्न शुरू कर दिया है लेकिन गुजरात की जंता पूरा इंडिया में हमको विश्वास है कि गुजरात की जनता समझदा रहे डाई है होस्या रहे वो लोग पूरी समझ गिया है कि यह लोग दगम सरकार है यह लोग ताना साही करते है यह बीजेपी की सरकार अभी ताना साही पूरा गुजरात में करती है सब को दमकाते सब को दबाते सब एजनसी का CBA ED का पुलिस का सबका क्राइम ब्रास के इसका SP का IG का सबका गलत उप्योग करता है उसे के लिए हमको आप-प लोग का भी सब का सपोर्ट पर解 Council है आप लो गमार इससा थे तो तो उसमें 3-3 करोड, 2 करोड 3 करोड का डॉम बनाया, 3 करोड का खर्शा किया और गरिब गरिब लोग को कितना दिया, वह उससे कम, और लेने को कितना आया, दिया 15-20 लोग को और छे पूरा एक साल में पूरा कागस एक टे कुछ यहाँ था पोग्राम कितने लोग आये हैं वो लेने को भी नहीं आया और जितना खर्श करते हैं उतना गरीबों को देते भी नहीं है यह गवर्मेंट छोटे लोग का वीचार नहीं करती है जिसको छोटी दुख आने हैं चोटा खेड़ुते चोटा फार्मर उसकी नहीं परवार करते हैं यह लोग बड़ा बड़ा उटगाटन करते हैं आज अभी 4,000 करोड का एक तालीषण 4,100 करोड का उटगाटन किया खाद मुरत है आज पीम ने किया और भी जुनागट में बहुत उटगाटन करने वाले इसा उटगाटन अपन बरसों से सुनते हैं पंदरा बीस साल से तो हम सुनते के इतना हजार करोड का ये माची मार को इतना हजार करोड दिया फार्मर को इतना हजार करोड दिया लेकिन कोई छोटे लोग मध्यम वर्ग अभी आगे आ सकता नहीं है आगे आया नहीं है उसको बड़ी मुश्कील है इसके लिए आम आदमी पाल्टी इमांदार पाल्टी है यह हमारा इमांदार नेता है तो हम पत्रकारों से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा यह बात पब्लिक तक आगे पोचाओ आप में दाकाते हैं और आप पत्रकारों को भी दबाते हैं यह सरकार दगम सरकार पत्रकारों को भी परेशान करते ह हम भी ऑंब भी जानते , फिर भी जितना सकते है करो आपि पुछ्रात को कुछ हागे बढाना चाहते हैं लिकिन अभी पब्लिक उच्को पुछेगा कि अभी इटटा साल क्यों नहीं दिया? अभी बीजली फरी के बात करते हैं, दूसरा इस्टेक में बात करता है विजली फृली देगा इसलिए हमने अभी अमरी यह सविफणत का महत्व है, इसलिए यहां से सब बात किया है, यह स्टीट का नाम और पुरा इंडिया के लिए सुम्नाथ सीट का महत्व है तो यहां से सुम्नाथ के कुछ यहां से अलग बात करेगा और पुरा इंडिया का पुरा देश का आगे बढ़ेगा ऐसा जही सुम्नाथ तेक्ट पार्टी बोर्ड श्टेटमेंट और बोर्ड अपने विचारों के लिए चानी जाती है और आपने रेवल्यूशनरी पॉलिसी दिली और पंजात में इंक्लिमेंट पॉलिसी उसके उपर छे दर्शुकों से विवाद चल रहा है वो गुजराती प्रोहिबिशन पॉल आमादमी पार्टी का स्टेंड इस पे हमारे दिली के मुख्यमंत्री और पार्टी के शीर्षनेता और बाकी पार्टी के गुजरात के भी शीर्षनेता बहुत इसपर्श रख चुके हैं कि गुजरात में प्रोहिबिशन का जो प्रियोग है वो एक अच्छा प्रियोग है और आमादमी पार्टी की सरकार बनेगी तो उसके बाद भी प्रोहिबेशन ना सिर्फ जारी रहेगा बलकि जो ये इन ही के अभी सप्ता में बैठे हुए लोगों के ही धंदेबाज लोग नगली दारू बेच रहे हैं और जिसकी वज़े से गुजरात के कितने लोगों को जा